कि सभी को नमस्कार मैं एक्जाम दिवस से ओंकार जहाँ आप लोगों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं जैसा कि आप सभी को पता है कि मैं कभी बी लोग बीडियो पने जीए पीछे क्योंकि अगर कुछ बताने को नहीं है सब करी स्मूद्ध चल था है कुछ भी नया नहीं हुआ तो मैं क्यों बताँ जाओं बीच में ठीक है तो आज जो वीडियो जो बना रहा हूँ उसके पिछे कुछ परपस है कई सारे कॉल मैसेज़ेस मेल्स और असमंदस की जो इस्थिति है उसके बाद मुझे ऐसा फील हुआ कि मैं आप लोगों के साथ रूबारू हूँ और अपनी बातों को रखूँ तो देखिए सबसे पहली जो बात है वो यह है कि बीएस प्रियेट सील जो फॉर्म हो गए थे रियूपन रियूपन हुए अभी साथ 26 तारी तक तो फॉर्म ही भड़े गए हैं सब कुछ मिला के मैं इतना ध्यान नहीं रखता देट का कोई अब ग्यान ग्यान ना दे कि नहीं 26 को नहीं 21 को बढ़ा गया है क्योंकि देखो ना तो मैंने फॉर्म भड़ा है और ना मैंने फिर इसको देखाई कब कब तक एडिटिंग हुई है क्या हुई इस पर कोई ग्यान मत देना फाल तो जो पर ग्यान बनतो अगर मेरे कॉंटेंट में कोई कमी लगे मैं कुछ गलत और पर जो कोचिंग सेंटर इस बाले हैं ठेक है वो आपको बताएंगी कि बेटा अग्जाम हो जाएगा नवंबर एंड में ठेक है देखो लगा वो भी तुक्काई रहे पहले बात और जो मैं बताऊंगा वो भी तुक्के क्या धार पर ही है वाट न मेरे तुक्के के पिछे न मैं लॉजिक दे सकता हूं उनसे पुछे तो बोलेंगे कोई लॉजिक नहीं है पहले इनकी जो नवंबर एंड की जो थ पहली बात कि किसको मिले गा कौन एक्जाम कराएगा थेक है उसके बाद साथ आठ को छठ पूजा है थेक है खुमार उतरते उतरते 12 13 तारिक हो जाएगी नवंबर की थेक है पंद्रा दिन टैंडर भी हो जाएगा एक्जन अब जो में बात वह क्या है उसको समझे तो इसका मतलब क्या हो गया कि नवंबर और एंड में आगए मेरे हिसाब से जो एक्जाम होगा आपका वो होगा जन्वरी के फर्स्ट हाथ में जो मुझे लगता है देखो भगवान से मनाओ कि नवंबर एंड में हो जाए तो कोई दिक्कत ना हो मगर जो लॉजिक्स कहते हैं वो यही कहते हैं कि नवंबर एंड में एक्जाम होना ओल्मुष्ट इंपॉसिबल सा काम है करा नहीं पाएगी आयोग एक्जाम को ठेक है तो अब लोग पूछेंगे कि आगे क्या करें ठीक है आगे क्या करें तो मैं आपको कुछ एक्जामपल्स के माध्यम से चीज़ों को समझाना चाहता हूं ठीक है समझिएगा देखो जब हमारा यूपी पी-सी-ल का एक्जाम हुआ था ठीक है जब हमारा यूपी-सी-ल का एक्जाम हुआ तो सेम कहानी हुई एक्जाम फॉम हमने भर दिया साल भर तक एक्जाम नहीं हुआ अचानक से उन्होंने बता दिया लो भाईया एक्जाम आपका जून में है ठीक है जिसे देखो बहुत लेस तैयारी के साथ मैंने एक्जाम क्वालिफाई कर दिया था मेरा वाला रीजन कहता कि मैं थोड़ा थोड़ा रोज पढ़ता था और मुझे बहुत अच्छे अच्छे बच्छे इस एक्जाम में छटवे गए थे ठीक है तो सच्छा ही यह तो आपक कोई follow करो बागी किसी को ना करो किसी को भी करो विर मेरे को को कोंई langus तो है नहीं ठीक है किसी को भी फ़एखो करें को वेच्छो चैंब करो कोई रिक्कत में ब्लट इसको आप फॉ सब्जेक्ट बाइस देखना है क्या इस्टरजी बनानी है क्या है उसके लिए मैंने पहले वीडियो डाल दी है कुछ लोग मुझे समझे में नहीं आ रहा है एक कमेंट में पास लगाता रहाता है मैं नाम नहीं लूगा उन पंशन का इससर कोर्रस्पोंडेंस के लरका डिटेल वीडियो डाल दो अरे सहाब मैंने बना रखी है वीडियो आपको देखना नहीं है वो अलग बात है आप एक बार जाके मेरे सारे कॉंटेंट को गो थुरू किजिए आपको वीडियो मिल जाए अब आप मेरे को मैसेज कर रहे हैं त जो मैंने इनको बताया है जो जूनियर अकाउंट्स क्लरक को जो मैंने बताया है तेक है आप उसी को पढ़िए बस अकाउंट्स वाला पोडिशन मत पढ़िएगा बात वहीं खतम हो जाएगी सिंपल इस्टेट जी है तो बाकी आपको हमारा प्रयास कैसा लगता है कर लो आप लोगोंने 900 की फैमिली कर दी है ठीक है बहुत अच्छा लगता है और यह जो भी अचीवमेंट्स है यह सब आपकी है और यह 900 का जब 9 लाग हो जाएंगे तब भी मैं कभी कोई क्रेडिट नहीं लूँगा और कभी कोई पैसे चार्ज नहीं करूंगा यह एस्यो जो लोग रहेंगे जैनुएल रहेंगे पढ़ते रहेंगे बस अबेर्लेस फैलाने का काम करते रहेंगे तो इसी के साथ बिदा लेता हूं धन्यबाद और तयारी करते रहें कीप प्रिपेरिंग